बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं असद और आप देख रहे हैं Asad Electrical. आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि AVR जो हमारा होता है Generators के अंदर, वो किस तरह से वोल्टेज को रेगुलेट करता है या किस तरह से वोल्टेज को मेंटेन करता है। तो AVR के ऊपर हम डिटेल्ड वीडियोस बना चुके हैं पहले, लेकिन बहुत से लोगों का कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होता AVR के हवाले से, वो बार बार क्वेश्चंस करते हैं। तो आज की वीडियो में हम थोड़ा सा ईजी जो है वो कोशिश करेंगे कि एक्सप्लेन करें AVR का जो वर्किंग प्रिंसिपल है। तो सबसे पहले हम एक एग्जाम्पल को समझेंगे। हमारे घरों में जो स्टेबलाइज़र्स यूज़ किए जाते हैं फ्रिज के लिए नॉर्मली, तो उसका काम क्या होता है कि सप्लाई जो आ रही होती है इनकमिंग, उस पर हम पहले स्टेबलाइज़र लगाते हैं, उसकी आउटपुट पर जो है हम अपना फ्रिज या रेफ्रिजरेटर लगाते हैं। तो स्टेबलाइज़र का क्या काम है कि जितने वोल्टेज हमारे फ्रिज को रिक्वायर्ड हैं उतने ही वोल्टेज इसको दिए जाए, चाहे पीछे से आने वाली सप्लाई में वोल्टेज कम हो या ज़्यादा हो। तो स्टेबलाइज़र का काम वोल्टेज को स्टेबल रखना होता है। तो स्टेबलाइज़र को ये टारगेट दिया जाता है कि उसको मसलन 220 वोल्ट को मेंटेन रखना है ताकि हमारे फ्रिज पर कोई इम्पैक्ट ना आए। अब अगर सप्लाई हमारी 220 वोल्ट ही आ रही है तो ये सेम वोल्टेज हमारे फ्रिज को प्रोवाइड करेगा। लेकिन अगर आप सप्लाई में 220 की जगह 200 हो गए वोल्टेज या मसलन 195 वोल्ट हो गए, तब भी ये आउटपुट पर 220 ही मेंटेन रखेगा। अब अगर हमारे वोल्टेज ओवर हो जाते हैं लिमिट से, मसलन 235 चले गए या 240 हो गए, तो ये चीज़ डिपेंड करती है हमारे स्टेबलाइज़र के ऊपर कि वो कितने वोल्टेज तक जो है उसकी रेंज है मिनिमम और मैक्सिमम। अब हम मान लेते हैं कि हमारे वोल्टेज 250 तक चले गए, लेकिन ये आउटपुट पर 220 को ही मेंटेन रखेगा, क्योंकि हमारा जो इक्विपमेंट है वो सेंसिटिव है, उसको वोल्टेज जो है वो एक मेंटेन लेवल पर चाहिए। तो ये काम हमारा स्टेबलाइज़र कर रहा होता है। अब हम आ जाते हैं AVR के ऊपर। तो अब स्टेबलाइज़र की जगह हमने इसको AVR बना दिया, फ्रिज की जगह हमने इसको लोड बना दिया जो generator के ऊपर लोड होता है, और सप्लाई जो इनकमिंग आ रही थी उसको हमने सेंसिंग सप्लाई दे दी। अब AVR का क्या काम है कि लोड को जो रिक्वायर्ड वोल्टेज है, मसलन 400 वोल्टेज रिक्वायर्ड है generator की आउटपुट पर जो हमने लोड से कनेक्ट किया हुआ है, तो वही वोल्टेज मेंटेन रखना है AVR का काम, इसीलिए इसका नाम ऑटोमेटिक voltageregulator है। अब इसको सप्लाई पीछे से कम मिले या ज़्यादा मिले, इसकी आउटपुट पर हमेशा वोल्टेज जो है वो मेंटेन रहने चाहिए। तो यह हमने एक स्टेबलाइज़र के ज़रिए से एग्जाम्पल से आपको समझाने में आसानी की है। अब हम आते हैं AVR के असल काम के ऊपर। तो AVR बेसिकली काम क्या कर रहा होता है कि इसकी जो इनपुट सप्लाई है सेंसिंग की, वो हमने generator के मेन टर्मिनल से ली हुई होती है, यानी जहाँ पर generator अपनी आउटपुट हमें प्रोवाइड करता है, जहाँ से हम उसको ब्रेकर में ले जाते हैं, वहीं से उन्हीं टर्मिनल से उठाकर सिंगल फेज़ या टू फेज़ ये डिपेंड करता है हमारे AVR की रिक्वायरमेंट के ऊपर कि उसको सेंसिंग वोल्टेज में किस तरह की सप्लाई चाहिए। तो हमने मेन सप्लाई इसको सेंसिंग में यहाँ से दी होती है और ये आउटपुट जो अपनी दे रहा होता है ये डायरेक्ट लोड को नहीं दे रहा होता, बल्कि लोड तो हमारा मेन सप्लाई से ही चलेगा। तो ये बेसिकली Excitation के ज़रिए से हमारे वोल्टेज को मेंटेन रखता है। तो यहाँ पर हमने ई पॉजिटिव और ई नेगेटिव दिखा दिया है, चूँकि इसकी जो सप्लाई है एक्साइटर को जो जाती है वो डीसी सप्लाई होती है। अच्छा, ये सप्लाई कभी भी कांस्टेंट नहीं होती बल्कि वेरिएबल होती है, चूँकि हमारा जो लोड है वो मुस्तकिल उसमें वेरिएशन होती है, जिसकी वजह से हमारे AVR को अपनी Excitation सप्लाई में वेरिएशन रखनी पड़ती है वोल्टेज को मेंटेन रखने के लिए। तो मेन सेंसिंग से सप्लाई लेकर AVR को देना और AVR उस सप्लाई को Excitation के लिए यूज़ करे, इसको हम कहते हैं Shunt Excitation. जिस तरह हम डीसी मोटर में जो पैरेलल वाइंडिंग जिसमें होती है उसको हम शंट मोटर कहते हैं, तो इसमें पैरेलल हो गई यानी सेंसिंग की सप्लाई आई और आउटपुट पर Excitation को मिल गई, तो इसको हम कह रहे हैं Shunt Excitation. तो हमारे पास मौजूदा दौर में जो Generators होते हैं सिंक्रोनस Generators, उनमें जो जो Excitation प्रिंसिपल्स यूज़ किए जाते हैं उनमें कौन कौन से होते हैं। एक तो Shunt Excitation है जो हमने आपको बता दिया, दूसरा होता है AREP Excitation. AREP Excitation यानी AREP का मतलब है auxiliary winding regulation excitation principle. इसमें हम क्या करते हैं कि जिस तरह Shunt Excitation हमने यहाँ पर यूज़ की हुई थी, ये सप्लाई तो इसको चाहिए ही, हर वक्त चाहिए, यानी कि सेंसिंग सप्लाई AVR को जो मेन टर्मिनल्स हैं वहाँ से हर वक्त देना ज़रूरी है। इसके साथ ही हम क्या करते हैं कि अपने स्टेटर के अराउंड में एक ऑक्सिलरी वाइंडिंग लगाते हैं, तो उसको हम कहते हैं AREP Excitation मेथड। तो ऑक्सिलरी वाइंडिंग्स के ऊपर कोई लोड नहीं होता, बल्कि वो ऑक्सिलरी वाइंडिंग सिर्फ और सिर्फ AVR को दी जाती हैं सपोर्ट के लिए। तो ये हमने आपको ग्रीन कलर से जो दिखाई है ये ऑक्सिलरी वाइंडिंग के कनेक्शन है, यानी मेन सेंसिंग में तो वेरिएशन होगी ही होगी चूँकि इस पर लोड चल रहा है, लेकिन जो ऑक्सिलरी वाइंडिंग है वो हमेशा बग़ैर वेरिएशन के इसको सप्लाई प्रोवाइड करेगा, तो AVR को Excitation कंट्रोल करने में इससे हेल्प मिलती है। चूँकि ऑक्सिलरी वाइंडिंग पे कोई लोड नहीं है, जितने वोल्टेज भी प्रोड्यूस हो रहे हैं वो सीधे सीधे हमारे AVR को मिल रहे हैं, तो इसको हम कहते हैं AREP Excitation. तीसरा हमारे पास जो यूज़ होता है मेथड वो होता है PMG Excitation. तो PMG का क्या मतलब हुआ, परमानेंट मैग्नेट generator, यानी वहाँ पर एक बाकायदा हमने छोटा सा generator ही लगाया हुआ होता है जिसके अंदर परमानेंट मैग्नेट का रोटर होता है और उसके अराउंड में जो स्टेटर होता है उस पर वाइंडिंग हुई भी होती है, तो उसको हम PMG Excitation मेथड कहते हैं। तो यहाँ पर AREP की जगह आप ग्रीन कलर को कंसीडर कर लें कि ये हमारे PMG से आ रहे हैं। तो PMG पे भी यही होगा, चूँकि PMG पे डायरेक्टली कोई लोड नहीं है, बल्कि उससे प्रोड्यूस होने वाले वोल्टेज सीधे सीधे हमारे AVR को मिलते हैं। तो विदाउट वेरिएशन जब AVR को उससे वोल्टेज मिलते हैं तो इसको Excitation कंट्रोल करने में हेल्प मिलती है। तो ये हमारे पास कुछ Excitation मेथड्स होते हैं।
अब हमने आपके सामने पूरी AVR की जो एक ब्लॉक डायग्राम होती है, इसको सर्किट डायग्राम भी कह सकते हैं, ब्लॉक डायग्राम भी कह सकते हैं, पूरे generator के AVR के फंक्शन की हमने डायग्राम को यहाँ पर बना दिया है। अब इसको समझने में आपको इस तरह आसानी होगी। ये हमारा मेन स्टेटर है जो कि स्टार कनेक्टेड है, यहाँ से हमारी मेन सप्लाई जो है लोड में जा रही है। इसी स्टेटर से हमने कंट्रोल वायर लेकर AVR को दिए हैं, जिसको हम सेंसिंग सप्लाई के वायर कहते हैं या सेंसिंग वोल्टेज कहते हैं या सेंसिंग इनपुट कहते हैं AVR के लिए। अब AVR इस सेंसिंग के बिहाफ पर Excitation को आउटपुट देता है, यानी एक्साइटर को आउटपुट देता है। तो ये एक्साइटर जो है इसमें सीरीज़ में वाइंडिंग हुई हुई होती है। ये बेसिकली एक्साइटर स्टेटर या एक्साइटर फील्ड कहलाता है। एक्साइटर फील्ड ये इसलिए कहलाता है कि ये अपने अंदर एक फील्ड प्रोड्यूस करता है जिसके अंदर दूसरा एक्साइटर घूम रहा होता है, उसको हम कहते हैं एक्साइटर रोटर। तो एक्साइटर स्टेटर इसको हम इसलिए कह रहे हैं कि ये रुका हुआ है यानी स्टेशनरी पार्ट है। एक्साइटर रोटर हम इसको इसलिए कह रहे हैं कि ये घूम रहा है। तो ये दोनों एक्साइटर हैं। इनमें फ़र्क क्या है कि आप देख सकते हैं मेन स्टेटर की जो वाइंडिंग है वो स्टार कनेक्टेड है, जबकि एक्साइटर स्टेटर की जो वाइंडिंग है वो सीरीज़ में है। तो यहाँ पर मेन रोटर की जो वाइंडिंग है वो सीरीज़ में होगी और एक्साइटर रोटर की जो वाइंडिंग है वो स्टार कनेक्टेड होगी। अब होगा क्या कि जैसे ही generator स्टार्ट हुआ तो रेजिडुअल वोल्टेज जो है वो हमारे AVR को मिल जाते हैं मेन सब स्टेटर से। इसके ऊपर हम ऑलरेडी वीडियो बना चुके हैं, वो सारी वीडियोज़ आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वो देख सकते हैं कि रेजिडुअल वोल्टेज कहाँ से आते हैं। अब रेजिडुअल वोल्टेज जो AVR को मिले उसके बिहाफ पर इसने काम करना शुरू किया, डीसी सप्लाई इसने एक्साइटर को आउटपुट में दे दी। अब आउटपुट में सप्लाई देने के बाद होता क्या है कि हमारा जो एक्साइटर फील्ड है ये फील्ड प्रोड्यूस करता है। चूँकि ये सर्किल होता है यानी राउंड शेप में होता है, गोल होता है, तो क्या हुआ इसने अपने अराउंड में और अपने अंदर एक फील्ड प्रोड्यूस करी। तो वो फील्ड जो प्रोड्यूस हुई उसके अंदर ऑलरेडी हमारा रोटर एक्साइटर जो है वो घूम रहा था, यानी एक्साइटर रोटर घूम रहा था, जिसकी वजह से एक्साइटर रोटर की जो वाइंडिंग्स थी उन्होंने इस फील्ड को कट किया। तो जब कट किया तो फैराडे लॉ यहाँ पर अप्लाई हुआ और इसमें सप्लाई प्रोड्यूस हो गई। वो सप्लाई थी एसी। अब उस एसी को हमें डीसी में कन्वर्ट करना है, तो हमने वहीं पर रेक्टिफायर लगा दिया, जिसको हम कहते हैं रोटेटिंग रेक्टिफायर। तो रोटेटिंग रेक्टिफायर लगाने के बाद हमें आउटपुट पर डीसी सप्लाई मिल गई दोबारा। अच्छा, ये सब घूमते हुए हो रहा है यानी रोटेटिंग के दौरान हो रहा है। तो यही घूमते हुए हमने क्या किया, मेन रोटर को सप्लाई दे दी, यानी अब ये डीसी सप्लाई हमारे मेन रोटर को मिल गई। तो जब मेन रोटर को सप्लाई मिली तो इसने भी अपने अराउंड में एक फील्ड बनाई। तो जब मेन रोटर ने फील्ड बनाई तो वो फील्ड काटती है हमारे स्टेटर वाइंडिंग्स को। अच्छा, ये डायग्राम में आपको दूर नज़र आ रही है। बेसिकली ये रोटर जो है इस स्टेटर के अंदर घूम रहा है, एक्साइटर रोटर जो है वो एक्साइटर फील्ड के अंदर घूम रहा है। तो जब ये रोटर अपने अराउंड में मैग्नेटिक फील्ड बनाता है तो वो मैग्नेटिक फील्ड होती तो कांस्टेंट है, मगर ये रोटर चूँकि घूम रहा है, शाफ्ट पे लगा हुआ है, तो ये हमारी स्टेटर वाइंडिंग को कट करता है। तो जब स्टेटर वाइंडिंग को कट करता है फिर इसमें सप्लाई जो है वो इंक्रीज़ हो जाती है। वही सप्लाई हमारे मेन लोड को भी जा रही है यहाँ से, जो कि ब्रेकर के बाद, और यहीं से हमने सेंसिंग वोल्टेज लिए हुए थे। अब AVR का काम क्या है कि जितने वोल्टेज भी इसको मिलेंगे ये देखेगा कि कितने इसको रिक्वायर्ड हैं, यानी 400 वोल्ट इसको रिक्वायर्ड हैं, तो यहाँ पे देख रहा है 400 मिल रहे हैं, उसके बिहाफ पर ये Excitation को मेंटेन कर देगा। अब जैसे ही हमारे generator पे लोड आया, वोल्टेज हमारे ड्रॉप हो गए, मसलन 300 हो गए, तो AVR का काम है सडनली यानी फ़ौरन इस 300 को 400 करना। अब 400 कैसे होंगे कि ये अपनी Excitation बढ़ा देगा। जब Excitation बढ़ाएगा तो यहाँ पर फील्ड बढ़ेगी, जैसे ही फील्ड बढ़ेगी तो रोटर के अंदर जो सप्लाई प्रोड्यूस हो रही थी ऐसी सप्लाई वो भी बढ़ जाएगी, और फिर वो डीसी में कन्वर्ट होके हमारे मेन रोटर को मिलेगी, तो मेन रोटर अपनी फील्ड का जो दायरा है वो मज़ीद बढ़ा लेगा। तो इस तरह से हमारा जो AVR का प्रोसीजर है, वर्किंग प्रिंसिपल है, वो काम कर रहा होता है। तो ये हमने आपको Shunt Excitation का पूरा जो है तरीक़ेकार बताया। इसमें अभी PMG और ऑक्सिलरी वाइंडिंग नहीं है। तो ऑक्सिलरी वाइंडिंग इसके अलावा होती है। मसलन ऑक्सिलरी वाइंडिंग हम क्या करते हैं कि अपने स्टेटर के साथ ही लगा देते हैं, जो हमारा मेन स्टेटर होता है उसके साथ ही लगा देते हैं। तो उसमें जो वोल्टेज प्रोड्यूस होंगे वो भी मेन रोटर की फील्ड की वजह से ही होंगे, तो उसके वायर हम सेपरेट लेकर AVR तक पहुंचा देते हैं। तो इसको हम कहते हैं ये हमारा AREP Excitation मेथड है, यानी ऑक्सिलरी Excitation प्रिंसिपल। अच्छा, PMG में क्या हो रहा है? PMG में इस फील्ड से कोई ताल्लुक नहीं है, बल्कि PMG एक अलग generator है, उसके अंदर हमने रोटर लगाया हुआ है, परमानेंट मैग्नेट रोटर। तो जब वो रोटर घूम रहा है, वो भी इसी शाफ्ट के ऊपर लगा हुआ है, तो जब वो रोटर घूम रहा है तो वो अपने स्टेटर वाइंडिंग में कुछ ना कुछ वोल्टेज प्रोड्यूस कर रहा है, जो कि नॉर्मली 60 से 70 वोल्टेज होते हैं हमारे कैटरपिलर Generators में। तो वो वोल्टेज सीधे सीधे AVR को मिल जाते हैं। तो AVR को सेंसिंग में हेल्प मिल रही है, चाहे वो AREP मेथड हो या PMG हो। लेकिन इसके अलावा अगर ये ना भी हो दोनों मेथड, तब भी AVR हमारा काम करेगा। वो कैसे करेगा? Shunt Excitation के थ्रू। और Shunt Excitation के थ्रू वो उसी वक्त करेगा कि जब उसको शुरू में रेजिडुअल वोल्टेज मिलेंगे। तो रेजिडुअल वोल्टेज के लिए अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वो सारी वीडियोस आपको उसके लिंक्स जो है वो आपको मिल जाएंगे। उसमें AVR का working principle, PMG excitation, AREP और Shunt Excitation, इन सारी चीज़ों पर हम ऑलरेडी डिटेल से वीडियोस बना चुके हैं। आज की वीडियो में आपका ये कॉन्सेप्ट क्लियर करना था कि AVR बेसिकली काम किस तरह कर रहा होता है। उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। कोई भी आपका क्वेश्चन या कन्फ्यूजन रह गई आप कमेंट में पूछ सकते हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ आएंगे। आज के लिए इतना ही, जब तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।